सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।
धर्मप्रिय बंधु, माँ भगवती के नाम की महिमा बड़ी अपरंपार है। वास्तव में जो भी भक्तजन सच्चे हृदय से विशुद्ध मन से इस माँ भगवती जगजननी के शरणागत होकर के माँ भगवती की आराधना करते हैं, माँ की अर्चना करते हैं, माँ की पूजा करते हैं, माँ का ध्यान करते हैं, माँ का स्मरण करते हैं, माँ भगवती के चरणों का ध्यान कर करके प्रतिदिन निज रूप से माँ के चरणों में अपना मस्तक झुकाते हैं, नतमस्तक होते हैं। इस माँ जगजननी जगत माता की उन शरणागत भक्तों पर सदा सर्वदा पूर्ण कृपा बनी रहती है और माँ की कृपा से, माँ के आशीर्वाद से वह भक्तजन, वह साधक जन सब ओर से परम कल्याण को प्राप्त होते हैं। वह भक्तजन, वह साधक जन माँ के आशीर्वाद से जहाँ जहाँ जाते हैं वहाँ वहाँ उन्हें कार्य में सिद्धि प्राप्त होती है, धन लाभ होते हैं, उनका यश, उनका मान, उनकी कीर्ति बढ़ती है, वह आरोग्यता को प्राप्त होती है, दीर्घायु को प्राप्त होती हैं, उनके अकाल मृत्यु नहीं होती, वह पूर्ण आयु का भोग करते हुए धर्म के मार्ग पर चलते हुए धर्मन को कर्म करते हुए इस माँ जगजननी माँ जगदम्बा की आराधना अर्चना करते हुए परम कल्याण को प्राप्त होते हैं। तो माँ की पूजा, माँ की आराधना जो है इस सब ओर से कल्याण को देने वाली ही, समस्त सुखों को देने वाली ही जी, कष्टों को दुखों को दूर करने वाली है। और जो ही भक्तजन भगवती के शरणागत होकर के माँ भगवती से प्रार्थना करता है, माँ उन भक्तों की प्रार्थना को स्वीकार कर करके उन्हें वरदान देती, उन्हें आशीर्वाद देती हैं, जिनके आशीर्वाद से उन भक्तों के सब कार्य जो हैं वह सिद्ध होते हैं। तो प्रार्थना में अद्भुत शक्ति होती है। तो भक्तजन जो हैं इस समय नवरात्र चल रहे हैं, वासंतिक नवरात्र जो है, वासंतिक नवरात्र का आज तृतीय नवरात्र है। तृतीय नवरात्र के सब अवसर पर जो है आप सभी भक्तों को और सभी देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई और माँ भगवती की ओर से भरतापन आशीर्वाद। माँ भगवती आप सब भक्तों का कल्याण करे, आप सबका मंगल करे। माँ भगवती के जो नौ रूप हैं उन नौ रूपों में आज तीसरा रूप जो है माँ भगवती चंद्रघंटा का है। ये चंद्रघंटा देवी जो है जिसके मस्तक पर जो है चंद्रमा के सदृश जो है जैसे घंटे का कार्य है अर्ध चंद्र बना हुआ है, घंटे के कार्य का अर्ध चंद्र जो बना हुआ है और इसीलिए इनको चंद्रघंटा कहा गया है। इनके दस हाथ हैं और ये सिंह पर विराजमान हैं, सभी आयुधों से अस्त्र शस्त्र से विभूषित ये भगवती जो है सदा सर्वदा युद्ध के लिए तत्पर रहती हैं। और इनका स्वरूप जो है आज के दिन स्वरूप का जो ध्यान करते हैं जी परम शांतिदायक है, ये शांति को देने वाले हैं, ये कल्याण को देने वाले हैं। और इस प्रकार भगवती जो है इस सिंह पर विराजमान है। इस माँ भगवती चंद्रघंटा का उपासक जो है वह माँ के सिंह की तरह जो है इस प्रकार पराक्रमी होता है और जहाँ भी वह जाता है सर्वत्र जो है उसे कार्य में सिद्धि प्राप्त होती है, वह विजय को प्राप्त होता है और सब ओर से परम कल्याण को प्राप्त होता है। तो ये भगवती माँ चंद्रघंटा जो है यह सब ओर से कल्याण को देने वाली ही, सुखों को देने वाली ही, ये सद्या फलदायी ही। और आज के दिन जो है साधक जन जो है अपने मन को मणिपूर चक्र में जो है स्थित कर करके माँ चंद्रघंटा का ध्यान करते हैं, माँ की उपासना करते हैं, माँ की विशेष कृपा, माँ का आशीर्वाद जो है ये प्राप्त करने के लिए बोलो सच्चे दरबार
बार की जय।
तो शंकराचार्य जी ने भी माँ भगवती की स्तुति करते हुए माँ से प्रार्थना जो है इस प्रकार से की ही। अन्य देव देवता जो है इस शक्ति उपासना करते हैं, क्योंकि शक्ति के बिना जो है संसार के पत्थर जो है हिल डुल नहीं सकता। इस माँ भगवती आदि शक्ति से ही जब साधु शक्ति संपन्न होते हैं तो वह जिस जिस कार्य के लिए अग्रसर होते हैं उन कार्य में उन्हें सफलता मिलती है। और जब जब भगवती जो है इसकी कृपा नहीं होती है तब जो है कितना भी वह प्रयत्न करता है, परिश्रम करते हैं, परंतु उन्हें सिद्धि प्राप्त नहीं होती। देवी की जब कृपा होती है असंभव कार्य भी संभव हो जाते हैं। और जब जी भगवती जो है विमुख हो जाती है तो तब तो संभव भी असंभव हो जाता है। शंकराचार्य जी ने भी माँ भगवती स्तुति करते इस प्रकार से माँ से प्रार्थना की ही और प्रार्थना में अद्भुत शक्ति होती है। और शंकराचार्य जी को माँ के साक्षात दर्शन हुए थे। जी माँ और बेटे की जी आपस में जो है आमने सामने की बात है, जिस समय शंकराचार्य ने जो स्तुति की थी, कह रहे थे कि शंकराचार्य जी माँ की स्तुति करते माँ से प्रार्थना करते हुए माँ से कह रहे कि माँ न मंत्रम न यंत्रम तदपि च न जाने स्तुतिमहो न च हवनं ध्यानं तदपि च न जाने स्तुति कथा न जाने मुद्रास्ते तदपि च न जाने विलपनं परं जाने मातुस्तदनुसरणं क्लेशहरणम्। शंकराचार्य जी माँ से कह रहे कि माँ मैं कोई मंत्र नहीं जानता, मुझे कुछ नहीं आता, ना कोई मंत्र आते हैं, ना यंत्र आता है, ना आपकी स्तुति करना आती है और आपका ध्यान करना भी नहीं आता, आपको बुलाना भी नहीं आता, मैं कैसे और किस विधि से आपको बुलाऊं, और इस प्रकार से आपकी कथा की भी मुझे कोई जानकारी नहीं है और तुम्हारी मुद्रा भी जो है मैं नहीं जानता और ना मुझे जो है व्याकुल होकर के इस प्रकार से विलाप करना आता है। तो कहते जब आता ही कुछ नहीं तो आता क्या है।
शंकराचार्य कहते हैं परम जाने माता तदनुसरणं कलेश शरण। माँ बस मैं एक बात जानता हूँ, तेरी शरण, तेरी शरणागति, जो तेरी शरणागत हो जाते हैं माँ तेरी शरणागति ही सब क्लेशों का हरण करने वाली है, सब दुखों का नाश करने वाली है और सुखों को देने वाली है। इस प्रकार से माँ भगवती एकमात्र मैं यही जानता हूँ कि जो आपके शरणागत हो जाते हैं आप उनकी सदा सर्वदा रक्षा करते हैं, उसके सभी दुख दारिद्र्य जो हैं वह दूर होते हैं। विधिरज्ञानेन द्रविण विरहेणालसतया विधेय शक्यत्वा तव चरणयोर्याचुतिर्भूत् तदेतत्क्षन्तव्यं तदेतत्क्षन्तव्यं जननि सकलोद्धारिणि शिवे कुपुत्रो जायेत क्वचिदपि कुमाता न भवति। हे माँ, सबका उद्धार करने वाले, सबका कल्याण करने वाले कल्याणमयी माता, मैं पूजन की विधि नहीं जानता और जो है मेरे पास जो है धन का भी अभाव है, मैं स्वभाव से भी आलसी हूँ तथा मुझसे जो है ठीक ठीक प्रकार से पूजा का संपादन भी जो है नहीं हो पाता है। ठीक विधि विधान से मैं आपकी पूजा नहीं कर सकता हूँ और इस सब पर जो है इस प्रकार से इन कारणों से तुम्हारे चरणों की जो है सेवा में भी जो त्रुटि, किसी प्रकार की त्रुटि जो हो गई हो, उसे आप माँ क्षमा करना, क्योंकि मैं तो कुछ जानता नहीं और इन कारणों से जो है यदि कोई आपकी पूजा में, आपकी आराधना में त्रुटि हो गई हो तो उसे क्षमा करना, क्योंकि कुपुत्रो जात कुछ मातना भवती भवती, पुत्र कुपुत्र हो सकता है, माँ कभी कुमाता नहीं होती, माँ का हृदय बड़ा ही दयालु होता है। पृथिव्यां पुत्रास्ते जननी बहवः सन्ति सरला परं तेषां मध्ये विरलतरलोऽहं तव सुत मदीयोऽयं त्यागः समुचितमिदं नो तव शिवे कुपुत्रो जायेत क्वचिदपि कुमाता न भवति। हे माँ, इस पृथ्वी पर जो है तुम्हारे सीधे साधे पुत्र तो बहुत सारे हैं, परंतु उन सब में जो है अत्यंत चपल बालक जो है तुम्हारा जी मैं हूँ, बहुत चपल बालक हूँ। और हे माँ, मेरे जैसा चंचल और बिरला ही इस प्रकार सा होगा। फिर भी हे माँ, मेरा जो जो त्याग हुआ है ये तुम्हारे लिए जो है कदापि उचित नहीं। माता जो है कभी कुमाता नहीं होती, माँ का हृदय बड़ा ही दयालु होता है और मेरा जो जो परित्याग हुआ जो बीच में, ये आपके लिए उचित नहीं।
क्योंकि कुपुत्रो यद कुछ माता न भवती, पुत्र कुपुत्र हो सकता है, माँ कभी कुमाता नहीं होती। जो समय की बात है, जिस समय शंकराचार्य कश्मीर में ज्ञान का ढंका बजाते हुए उपदेश कर रहे थे, उस समय शंकराचार्य जी शक्ति का खंडन किया करते थे, शक्ति को नहीं मानते थे। कहते कि ये भगवती माँ जगजननी एक नारी का रूप धारण कर कर, स्त्री का रूप धारण कर करके शंकराचार्य के पास गए और जाकर के जो है उनको भोजन का निमंत्रण दिया कि कल मेरे यहाँ भोजन का निमंत्रण आपको मैं देने के लिए आई हूँ, आप कल भोजन जो है मेरे पास करेंगे। शंकराचार्य ने कहा कि ठीक है, मैं मुझे निमंत्रण स्वीकार है, मैं आऊंगा। रात्रि को स्वास्थ्य इतना बिगड़ गया, पास में जल पड़ा हुआ था, वह भी पीने में असमर्थ हो गए। दूसरे दिन भोजन का समय हुआ, शंकराचार्य जी पहुंचे नहीं, तब जो है माँ जो है पुनः उसके पास आई और आकर के कहा कि मैंने आपको निमंत्रण कहा था, आपकी प्रतीक्षा कर रही थी, आप आए नहीं। शंकराचार्य ने कहा कि माँ मुझ में शक्ति नहीं थी, मैं शक्तिहीन हो गया, चलने में असमर्थ हो गया, इसलिए मैं नहीं आ सका। माँ ने कहा कि बेटा आप तो शक्ति का खंडन करते हैं, आप तो शक्ति को मानते नहीं। ये माँ बेटे के आमने सामने की बात है शंकराचार्य और माँ भगवती की। उस समय उन्होंने जो स्तुति जो है माँ भगवती की थी, माँ से प्रार्थना की थी, ये जो मेरा जो परित्याग हुआ था ये आपके लिए उचित नहीं कि माँ इस प्रकार से मेरे जैसा चपल कोई चंचल बिरला ही होगा। जो तो सीधे साधे पुत्र आपके इस संसार में बहुत सारे हैं, परंतु मेरा जैसा चपल और चंचल जो है जो कि बिरला होगा। फिर माँ जो मेरा जो परित्याग हुआ है इस ये आपके लिए उचित नहीं। माँ जगन्मातर माता तव चरण सेवा न रचिता न भादत्तं देवी द्रविणमपि भोजस्तव मया तथापि त्वं स्नेहं मयि निरुपमं यत्र कुरुषे कुपुत्रो जायेत क्वचिदपि कुमाता न भवति। हे माँ जगदम्बे, हे माता, मैंने तुम्हारे चरणों की कभी सेवा नहीं की, कभी आपका ध्यान नहीं किया, आपका स्मरण नहीं किया, ना कोई धन संपत्ति जो अर्पित की है, तथा भी मुझ जैसे अधम पर जो है जो तुम्हारा अनुपम स्नेह है, जो आपने जो मुझ पर कृपा की है, इस अधम पर, इस पापी पर जो है आपने जो जो कृपा की है कि ये संसार में कहते हैं कुपुत्र जो है ये पैदा हो सकता है, परंतु माँ जो है कभी कुमाता नहीं होती। मुझ अधम पर, मुझ पापी पर आपने जो इतनी कृपा की है और इस प्रकार से मैंने कभी आपकी सेवा नहीं किया, आपका ध्यान किया, आपका स्मरण किया, क्योंकि माँ परित्यक्ता देवा विविध विध सेवा कुलतया मया पंचाशीत अधिकमपनीते तो भयसि इदानीं च मातुस्तव यदि कृपा नापि भविता निरालम्बो लम्बो धर जननि कं जामि शरणम्। ये माता गणेश को जन्म देने वाली माँ पार्वती, माँ परम्बा, माँ जगदम्बा अन्य देवताओं की आराधना अर्चना करते हुए जो है नाना प्रकार की उनकी सेवा करते हुए जो है मैं जो है इस पर इतना व्यस्त रहा कि पचासी साल की उम्र मेरी बीत गई। मैं पचासी मया पंचाशी थे अधिक अपने तो भयसी, पचासी वर्ष से भी अधिक मेरी अवस्था हो चुकी है और इस अवस्था में आकर के अब मैं सब देवताओं की आराधना अर्चना सब छोड़ दी है। अब माँ मैं तेरी शरण में हूँ। हे माँ, यदि इस समय आप भी मुझे शरण नहीं देंगी तो बतलाइए मैं किसकी शरण में जाऊंगा, मैं कहाँ जाऊंगा। हे माँ मुझ पर जो है कृपा करो कि माँ पुत्र को पुत्र हो सकता है, माता कभी कुमाता नहीं होती। कि माँ आपकी जिन पर कृपा हो जाती है वह संसार में यशस्वी होते हैं, तेजस्वी होते हैं और इस प्रकार से संसार में उनका यश, उनका मान, उनकी कीर्ति जो है बढ़ती है और उनकी कीर्ति अटल बनी रहती है। चिताभस्मालेपो गरलमशनं दिक्पटधरो जटाधारी कंठे भुजगपतिहारी पशुपति कपाली भूतेशो भजति जगदीशैकपदवीं भवानी त्वत्पाणि ग्रहण परिपाटी फलमिदम्। चिता भस्मा लेपो गरल मसणम दिक्पट धरो, कि जिसने जो है अपने शरीर पर चिता की भस्म जो है लपेटे हुए लगाए हुए हैं, ऐसे गरल मसणम दिक्पट धरो, जिनका भोजन क्या है विष विष पान करते हैं, ऐसे दिक्पट धरो और नंग दड़ंग है, नग्न है, दिशा है जिनके वस्त्र हैं, ऐसे जटाधारी बहुत बड़ी बड़ी जो है जटाधारण किए हुए, कंठे भुजगपतिहारी और गले में जो सांपों के हार जो है वह डाले हुए हैं। लोग तो फूलों के हार डालते हैं और वह ऐसा है जिसने बड़े बड़े नाग जो हैं, सांप जो हैं, वह गले में हार के रूप में जो है वह धारण किए हुए हैं। भुजगपति हारी पशुपति और पशु के जो स्वामी हैं, ऐसे कपाली भूतेशो, कपाली भिक्षा पात्र जिनके हाथ में शोभा पा रहा है, ऐसे वह भूतेशो जो भूतों के स्वामी हैं, भजती जगदीशी दस जगदीशैक पदवी, ऐसे जो हैं वह संसार में जो है उनको जगदीश की पदवी जो है वह जगत के ईश हुए। वह इस प्रकार से ऐसी पदवी सबसे उच्च पदवी जो उनको प्राप्त हुई, ये सब कैसे हुआ? भवानी तत्पानी ग्रहण परिपाटी फलमिदम। हे भवानी, तुम्हारे साथ उनका विवाह हुआ, पाणी ग्रहण संस्कार हुआ, तो उनका जो इतना महत्व जो था वह बढ़ गया, वह देवाधिदेव जो है महादेव हो गए। बोलो सच्चे दरबार।
ऐसे जो है देवता जो है अब जो है इस प्रकार से जब उन पर ऐसी कृपा करते हैं, जो नंग धड़ंग रहते हुए शमशान घाट पर निवास करते हैं, उन पर आपकी ऐसी कृपा होगी, उनका इतना महत्व बढ़ गया कि संसार में जगदीश कहलाए और सभी लोग जो उनकी पूजा करते हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं, वह पूजित हो गए। कैसे आपकी कृपा से, ये सब आपकी कृपा का फल है। हे माँ, मेरी आपसे एक करवत प्रार्थना है और सभी को जो प्रार्थना जो है माँ से करनी चाहिए। शंकराचार्य ने जो प्रार्थना उस समय माँ से की थी कि माँ न मोक्षस्याकांक्षा भव विभवाच्छापि च न मे न विज्ञानापेक्षा शशिमुखी सुखेच्छापि न पुनः अतस्तां संजाचे जननि जननं जातु मम वे मृडानि रुद्राणि शिव शिव भवानी इति जपतः। कि भगवती माँ कि मुझे कोई मोक्ष की इच्छा नहीं है कि मैं आपसे मोक्ष मांगूं कि मुझे मुक्ति मिल जाए, ये मेरी कोई इच्छा नहीं है। संसार के वैभव की भी जो है मुझे इच्छा नहीं, सब प्रकार के भोग जो है और इस प्रकार धन संपत्ति मुझे प्राप्त हो जाए ऐसे भी नहीं, और ना मैं विज्ञान चाहता हूँ, विज्ञान की मुझे जो है अपेक्षा जो है जी नहीं है, और ना ही सुख की आकांक्षा है। मैं सुख भी नहीं चाहता कि मैं बहुत सुखी हो जाऊं, ऐसा भी नहीं है। अतः जब चाहते कुछ नहीं फिर चाहते क्या हो, तो माँ से वह प्रार्थना करते हुए कहते हैं कि माँ कि मेरी आपसे एक ही प्रार्थना है, अतस्तान संजाचे जननी जननम जातो मम्बे मृडानी रुद्राणी शिव शिववाणी इति जपतः। मेरा जीवन जो है जे मृडानी रुद्राणी शिव शिव भवानी इति जपतः नामों का जप करते हुए मेरा जीवन बीते, अर्थात मेरी जिह्वा पर सदा सर्वदा जो है आपका नाम रहे और आपके नाम का जप करते हुए मेरा जीवन बीते। बस एक आपके सिवा एक मैं और एक आप, मैं आपका हूँ। इस प्रकार मैं आपके शरणागत होकर के यही प्रार्थना यही याचना करता हूँ कि माँ मेरे जिह्वा पर हमेशा आपका नाम रहे, आपके चरणों की अविचल भक्ति जो है वह मुझे प्राप्त हो, आपकी भक्ति करता हूँ मैं कल्याण को प्राप्त हो सकूँ। बोलो सच्चे दरबार इस प्रकार शंकराचार्य माँ की स्तुति करते माँ से प्रार्थना की थी, क्योंकि जगजननी जगत माता की जिन पर कृपा हो जाती है वह सब ओर से परम कल्याण को प्राप्त होते ही।
दरबार की जय।
और शंकराचार्य ने माँ की प्रार्थना की और माँ के शरणागत होकर के माँ की साधना की, वह परम कल्याण को प्राप्त हुए और जहाँ तक माँ जगजननी का उन्होंने साक्षात्कार कर लिया था। तो इसलिए भक्ति में बड़ी अद्भुत शक्ति होती है। सच्चे हृदय से विशुद्ध मन से जो माँ के शरणागत होकर के माँ की साधना करते हैं, माँ की आराधना करते हैं, माँ से प्रार्थना करते हैं, उनकी उन भक्तों की समस्त मनोभिलाषित कामना जो है वह पूर्ण होती ही और माँ की कृपा से इस लोक में सब सुखों का भोग करते हुए अंत में उनका परलोक भी कल्याण हो जाता है। बोले सच्चे दरबार
दरबार की जय।